और चलिए आगे बढ़ते हुए बात करेंगे सोनीपत के कालूपुर चुंगी के नजदीक 9 साल की बच्ची को कुचलने का मामला सामने आया है। स्कूल जाते समय 9 साल की छात्रा निशा की बस के टायर के नीचे आने से दर्दनाक हादसे में मौत हो गई। हालांकि बस के ड्राइवर ने बच्ची को नागरिक हॉस्पिटल में पहुंचाया, लेकिन निशा की मौके पर ही मौत हो गई थी। तो पुलिस नागरिक अस्पताल में पहुंचकर पोस्टमार्टम के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है।